एल्कोहल ईथर फिनॉल खत्म करेंगे, उसके बाद देखते हैं, सोचते हैं, सोचेंगे फिर। चलिए भाई देखते हैं जरा, ये वाला हम देख चुके हैं रिएक्शन वैसे, ठीक है। एसिड कैटलाइज हाइड्रेशन अल्कीन में हमने देखा था ये, इसकी रिएक्शन हो रही थी एच थ्री ओ प्लस के साथ, सही बात है। एच थ्री ओ प्लस, अरे dilute H two S O four वाली रिएक्शन है भाई साहब। क्या करोगे, एच प्लस लाओगे, कार्बोकैटायन बनेगा, रीअरेंजमेंट सोचोगे और पानी ले आओगे, एच हटाकर OH लगा दोगे, है ना, क्योंकि वो ओ एच टू प्लस बनता है फिर एच निकलेगा, वो सब बातें, ठीक है, ये कहानी। तो हम अल्कोहल ऐसे बना लिया करते हैं, लेकिन अगर हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करानी हो तो कैसे करवाते हो? देखो इसमें हम एंटीमार लगा देते हैं। क्या कर देते हैं, यहां मिलेगा reagent B two H six T H F H two O two O H minus. तो यहां क्या करोगे, पानी का एडिशन एंटी मार्कोवनिकोव रूल के अकॉर्डिंग कर देंगे, ठीक है। तो यहां क्या करोगे, एंटी मार्क, ठीक है, एंटी मार्कोवनिकोव रूल लगा देंगे। अब यहां पर एक सोचने वाली बात यह होती है कि एक्चुअल में क्या होता है, इसकी मैकेनिज्म थोड़ी सी देखने की है क्योंकि एनसीईआरटी में है इसलिए। तो होता क्या है, ये जो अल्कीन है B two H six T H F के साथ मिलके हमें देता है बी एच थ्री, डाइमर टूट जाता है, है ना। और यहां बनता है पता है क्या, एक बढ़िया मस्त ट्रांजिशन स्टेट देखो। और बी एच थ्री का एडिशन मार्कोवनिकोव रूल के अकॉर्डिंग दिख रहा है मुझे, देखो यहां एच आ जाएगा, यहां बी, यहां सी एच टू और बी एच टू आ जाएगा। देखो ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, क्यों, एच बी एच टू जुड़ेगा, ये बॉन्ड यहां से टूट रहा होगा, ठीक है। अगर मैं पूरा आपको बना के दिखाऊं इस तरीके से दिखेगा, ये बॉन्ड टूट रहा होगा, यहां बन रहा होगा, यहां बन रहा होगा, ये टूट रहा होगा, है ना। और जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो ऐसा दिखेगा, R C H two C H two B H two ऐसा। और अब इसके बाद ऐसी रिएक्शन दो बार और हो जाएगी, है ना, टू टाइम्स अल्कीन के साथ सेम रिएक्शन मार्कोवनिकोव एडिशन करा के ये तुम्हें पहुंचा देगा यहां तक, ट्राई अल्काइल बोरेन तक, होल थ्राइस बी, और फिर H two O two H minus से टूटकर आपको अल्कोहल दे देता है।
तीन मोल बनेगा R C H two C H two O H, ठीक है, तीन मोल ये बना देगा। क्लियर है? Four member cyclic transition state के थ्रू मामला बढ़ता है आगे। क्या क्या बातें हैं इसमें देख लें जरा। Four member cyclic transition state एकदम सही है। Rate of reaction nucleophilicity of alkene, यानी कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे होंगे तो उस पर डिपेंड करेगी। कोई रीअरेंजमेंट नहीं। Product appears like addition of water on alkene by anti Markovnikov. Product ऐसा लगेगा कि एंटी मार्क लगाया है, लेकिन एक्चुअल सिन एडिशन बी एच थ्री का होता है इसमें, ठीक है, एक्चुअल सिन एडिशन बी एच थ्री का होता है इसमें, ठीक है, क्लियर है। अगला देखें जरा O M D M, oxymercuration demercuration में क्या होता है? R C H double bond C H two, H G O A C whole twice, water, ये oxymercuration, then demercuration by N A B H four, ठीक है, इसको आप डायरेक्ट कर सकते हैं। वाटर का एडिशन मार्कोवनिकोव रूल के अकॉर्डिंग हम कर देंगे, तो ये बना लेगा आर सी एच ओ एच और C H three. Markovnikov addition यहां पर तुम्हें करना है, ठीक है। बात करें अगर इसके पॉइंट्स की तो न्यूक्लियोफिलिसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक है, या पार्शियल पॉजिटिव चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। कोई रीअरेंजमेंट नहीं, साइक्लिक मर्क्यूरेनियम आयन बनेगा, अल्कीन एच जी पर अटैक करेगा, ओ ए सी निकाल देगा, है ना, जैसे साइक्लिक हेलोनियम वैसे साइक्लिक मर्क्यूरेनियम। एंटी एडिशन होता है, अपोजिट जुड़ता है। अगला देखें जरा, कार्बोनाइल कंपाउंड है और रिडक्शन कराना है आपको एल्डिहाइड और कीटोन का कार्बोनाइल कंपाउंड पे, बहुत आसान है। इसमें तुम रिएजेंट के तौर पे एल ए एच ले लो, ठीक है, या एस बी एच ले लो, सोडियम बोरोहाइड्राइड N A B H four, या आप एच टू कैटलिस्ट ले लो। ये क्या करते हैं तीनों रिएजेंट, पाई बॉन्ड तोड़ेंगे एच और एच से, ठीक है, ऐसा आएगा सी एच और ओ एच। N A B H four और एल एच में सेम मैकेनिज्म होगी, पहले एच माइनस अटैक करेगा यहां पर, ओ माइनस बनेगा और वो पानी से एच प्लस ले लेगा। एच टू कैटलिस्ट सीधे जुड़ जाएगा यहां पर ट्रांजिशन स्टेट के थ्रू, है ना, मतलब फाइनली आपका अल्कोहल बनने वाला है। अगला है by reduction of carboxylic acid और एस्टर, ठीक है, कार्बोक्सिलिक एसिड और एस्टर से आप कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं एस्टर की बात बताऊं तो पहली बात एस्टर जो है वो एल ए एच ले सकते हो आप यहां पर, या एच टू कैटलिस्ट ले सकते हो, ठीक है। एस बी एच इसको रिड्यूस नहीं करता, एस बी एच एस्टर को रिड्यूस नहीं करता है, ठीक है। तो मैं ये बॉन्ड तोड़ूंगा एच और एच से, और ये पाई बॉन्ड तोड़ूंगा एच और एच से, ठीक है। तो ये बना लेगा R C H two O H, और plus R dash O H, ये बन जाएगा इसमें। आप इन दोनों में से कोई भी ले लो। अगर मैं एसिड यहाँ लेके चलता हूँ तो एसिड में मुझे सिर्फ और सिर्फ एल एच की जरूरत पड़ेगी, एच टू कैटलिस्ट और एस बी एच आप यहाँ पे नहीं ले पाते हो, ठीक है। एस बी एच और एच टू कैटलिस्ट आप यहाँ छोड़ सकते हो, ठीक है। एल एच वाली ध्यान रखना, ये टूटेगा एच और एच से, पाई बॉन्ड टूटेगा एच और एच से, तो R C H two O H, ठीक है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड हो और एस्टर हो, एल एच प्रेफर करो, ज्यादा बेटर है, ठीक है। एच टू कैटलिस्ट आप एस्टर में ले सकते हो। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से अल्कोहल बना चुके हैं हम, याद करें जरा, 1 degree, 2 degree, 3 degree alcohol, R C double bond O, R M G X delta negative, nucleophilic addition reaction है ना, ओ नेगेटिव एम जी एक्स, और फिर ये सोर्स ऑफ प्रोटॉन से एच प्लस लेकर बना लेता है। डिपेंड करता है कि साइड में क्या लगा है, अल्कोहल कैसा बनाना है। दोनों एच लगे हैं तो 1 डिग्री, एक आर एक एच लगा है तो 2 डिग्री, और दोनों आर लगे तो 3 डिग्री, ठीक है। ठीक है, ये कहानी है। एल्कोहल की बात करें तो अल्कोहल एसिडिक नेचर के होते हैं। एसिडिटी किस वजह से होती है इनमें? अल्कोहल में H plus निकाल देते हैं ये, ठीक है, H plus निकाल देते हैं ये। एस्टरीफिकेशन की बात कर लेते हैं जरा। आप यहाँ पर एसिड ले लो, ठीक, इसकी रिएक्शन करा लो एच ओ आर डैश के साथ, एसिडिक मीडियम में रिएक्शन होती है ये, है ना, एस्टरीफिकेशन। एसिड से ओ एच और अल्कोहल से एच ले लेना, तो ये बना लेता R C O O R dash, ठीक है, R C O R dash. Usually यहाँ पर क्या होता है, ये पहले प्रोटोनेट हो जाता है, पानी निकलता है, फिर ये अटैक करता है, ठीक, और फिर एच निकल के ये देता है। तो यहाँ कार्बोकेटाइन के थ्रू होता है मामला, ठीक है। तो कभी अगर रेट ऑफ रिएक्शन की बात पूछ ले तो यहाँ कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी से चेक कर लेंगे, और यहाँ पर अगर इसके रेस्पेक्ट में पूछ ले तो स्टेरिक हिंड्रेंस कम होना चाहिए, क्योंकि एज अ न्यूक्लियोफाइल काम कर रहा है इस रिएक्शन में। आप यहाँ पर एसिड क्लोराइड ले सकते हो या एनहाइड्राइड भी ले सकते हो, C O R plus H O R dash, मान लो एनहाइड्राइड लिया तो भी तुम्हें उसी टाइप से रिएक्शन करानी है, आर सी ओ आर डैश बनेगा, ठीक है, प्लस ये वाला आर सी ओ एच भी बनेगा। और अगर तुमने एसिड क्लोराइड ले लिया, ठीक है, तो ये एच सी एल निकाल देगा, और इसमें तुम यूजुअली पायरिडीन ले लेते हो ताकि पायरिडीन एच सी एल को न्यूट्रलाइज कर दे, ठीक है, रिएक्शन थोड़ी फॉरवर्ड डायरेक्शन में चली जाए। तो ये एस्टरीफिकेशन रिएक्शन है, ठीक है। ये सारी रिएक्शन आप देख चुके हो, reaction with P X three, P X five, ठीक है, एस ओ एक्स टू, तो मैं यहीं ऐड करता हूं P X three, P X five, S O X two, या फिर चलो अलग अलग लिखा है तो लिख ही लेते फटाफट, एक बार और रिवाइज हो जाएगी। आर ओ एच के 3 मोल लिखने के, ठीक है, और एच थ्री पी ओ थ्री यहाँ से निकालने का, ठीक है, ये आप लिख लेंगे।
अगला देखो पी एक्स फाइव में क्या लिखते थे ऐसे, इसको और इसको तोड़ेंगे, R X P O X three और एच एक्स बन जाएगा। अगला देखो एस ओ एक्स एक्स, डार्जेंस वाली रिएक्शन है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। एच एक्स के साथ रिएक्शन, आर ओ एच की रिएक्शन एच एक्स के साथ, ठीक है। क्या होता था इसमें, प्रोटोनेशन होगा, R O H two plus बनेगा, ये भी हम पीछे देख चुके हैं अल्काइल हैलाइड में, आर प्लस बनेगा, रीअरेंजमेंट पॉसिबल है तो करा देंगे, आर एक्स बना लेंगे, ठीक है। डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, ये हमने इवन मैकेनिज्म देख रखी है। क्या होता है, कंसंट्रेटेड H two S O four या एच प्लस के साथ हीटिंग कराते हो, है ना, इसके साथ आप हीटिंग करवाते हो, सबसे पहले एच प्लस आता है, ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसको देता है, R O H two plus बनता है, पानी निकलता है, आर प्लस आता है और ये हीटिंग पर अल्कीन दे देता है। More stable alkene is the major product, ठीक है, more stable alkene is the major product. आइए जरा काम की रिएक्शन ये है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन, ध्यान से देखना जरा। R C H two H one degree alcohol, इसको ऑक्सीडाइज कर सकते हो तुम एल्डिहाइड में, टू डिग्री अल्कोहल को ऑक्सीडाइज कर सकते हो आप R C H O H ketone में, ये क्या बना लेगा, आर सी डबल बॉन्ड। और यहां क्या ले सकते हो, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मुआ, थ्री डिग्री का नो रिएक्शन, ठीक है, थ्री डिग्री नो रिएक्शन। अब ये मुआ क्या हो सकते हैं आपके माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये होंगे PCC pyridinium chlorochromate, PDC pyridinium dichromate, CrO three plus two pi Collins reagent बोलते हैं इसको, ठीक है, सीआरओ थ्री प्लस एसीटोन आप ले सकते हो, ठीक है, एनहाइड्रस सीआरओ थ्री आप ले सकते हो, आप कॉपर या सिल्वर तीन सौ डिग्री ले सकते हो, ठीक है, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, ये काम करते हैं। अगर तुमको ऐसा करना है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा आप लोगों को याद आना चाहिए, पहली बार थोड़ी देख रहे हो ये। <laughs> अगर मेरे पास मान लो ऐसा लिखा है, क्यों भाई चल रहा है मामला झमाझम, चलते रहने दो अब, है ना। अगर तुमको इसको एसिड बनाना है, ठीक है, और टू डिग्री से कीटोन बनाना है, ठीक, थ्री डिग्री नो रिएक्शन, तो क्या काम हो सकता है यहां बताएं। यहां तुम ले लो सोआ, ठीक है, सोआ, सोआ क्या क्या हो सकते हैं, K M N O four heat ले लो या एसिडिफाइड ले लो या अल्कलाइन, या alkaline K M N O four फॉलोड बाय एसिडिफिकेशन, है ना, आप ऐसा ले सकते हो। सेम कहानी K two C R two seven कर सकता है, कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री कर सकता है, जोन्स रिएजेंट कर सकता है, C R O three plus H two S O four, इसको जोन्स रिएजेंट बोलते हैं, ठीक है, या एक्वा सी आर ओ थ्री कर सकता है, ठीक है, या H two C R O four भी तुम ले सकते हो इस जगह पे। तो ये सारे के सारे सोआ हैं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, क्लियर है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये सारे के सारे, ठीक है, ये काम ये कर सकते हैं। बस एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है कि अगर थ्री डिग्री अल्कोहल आ गया तो कॉपर सिल्वर इसको 300 डिग्री सेंटीग्रेड डिहाइड्रेट कर देते हैं, ई टू एलिमिनेशन, ठीक है, तो मोर स्टेबल अल्कीन मेजर होगा, हालांकि एक ही बन रही है तो अच्छी बात है ये। और एक स्पेशल रिएजेंट है एम एन ओ टू, ये अलाइलिक या बेंजाइलिक अल्कोहल को, ठीक है, मोआ की तरीके से कर देता है, माइल्ड ऑक्सीजन, लेकिन ये स्पेसिफिक होता है, जैसे P H C H two O H benzylic है ये, एम एन ओ टू क्या काम कर देगा, P H C H O, mild oxidising agent के जैसे ऑक्सीडाइज कर देगा ये, लेकिन अलाइलिक और बेंजाइलिक को करेगा, अलाइलिक और बेंजाइलिक को करेगा, ध्यान रखना। हेलोएरीन से आप फिनॉल बना सकते हो, कर चुके डाउज प्रोसेस। डाउज प्रोसेस याद करें जरा, फ्यूज्ड या मॉल्टन एनएओएच ले लो, 623 केल्विन, 300 से 320 एटीएम प्रेशर, और लास्ट में एसिडिफाई करा देंगे, ये बना लेगा फिनॉल, एसिडिफाई करा के फिनॉल बना लेंगे, ठीक है। अगला देखिए, बेंजीन सल्फोनिक एसिड की रिएक्शन, PHSO3H, वही कहानी, मॉल्टन NaOH के साथ फ्यूज करा दो, है ना, NaOH के साथ फ्यूज कराओगे और फॉलोड बाय H plus ले लोगे तो PHOH बन जाएगा। पहले O minus Na plus बनेगा, फिर बाद में एसिडिफाई करा के ये कर लेंगे। फ्रॉम डाइजोनियम सॉल्ट, इससे फिनॉल बन जाएगा, PHN2 plus Cl minus और गर्म पानी, वार्म वाटर अभी बनाया था हमने, गर्म पानी डाल देंगे तो क्या बन जाएगा, PHOH बन जाएगा, गर्म पानी से PHOH बन जाएगा। आइए जरा क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड वाली रिएक्शन देख लेते हैं। क्यूमीन की रिएक्शन कराएंगे हम O2 के साथ सनलाइट में, तो यहां का जो H है इसका बॉन्ड तोड़ के O2 का इंसर्शन कर देंगे, रेडिकल रेडिकल, और O2 ऐसा दिखता है, रेडिकल रेडिकल, ठीक है, तो ये तुमको ऐसा दिखेगा OOH, और then H3O plus के साथ ट्रीट करा दो इसको, क्या होगा, H plus के साथ करा दो, नहीं तो है ना, H3O plus या H plus ले लो आप, तो क्या होगा H plus के साथ ये OH वाला ग्रुप यहां शिफ्ट हो जाएगा, ये बॉन्ड यहां चला जाएगा, ठीक है, तो ये बना लेगा आपका फिनॉल प्लस एसीटोन। एसीटोन भी इसमें अच्छी खासी क्वांटिटी में बनता है, ठीक है, क्लियर है। तो फिनॉल और एसीटोन इसमें बन जाता है।
केमिकल प्रॉपर्टीज की बात कर लें जरा, तो PHOH acidic nature का होता है, क्यों? H plus निकाल देता है, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दोगे तो एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ा देगा, डोनेटिंग वाला कम कर देगा, ठीक है। जैसे आपको PHOH की रिएक्शन करानी है मेटल के साथ, सोडियम के साथ रिएक्शन करा लो तो PHO minus Na plus बना लेगा और हाफ H2 निकाल देगा, ठीक है। आप इसमें मेटल में ऐसा नहीं कि सोडियम लो, आप कोई और मेटल भी लेके सॉल्व कर सकते हो क्वेश्चन को, एल्यूमिनियम वगैरह भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। NaOH अगर तुमने लिया तो पानी बना लेगा ये, ठीक है, एसिड बेस रिएक्शन होगी तो PHO minus Na plus plus water, और वाटर से ज्यादा अच्छा एसिड है ना ये, तो बढ़िया काम हो जाएगा, रिएक्शन हो जाएगी। फिनॉल अच्छा एसिड होता है वाटर से। मुझे बताओ NaNH2 और NaHCO3 वाली रिएक्शन, क्या ये रिएक्शन होगी NaNH2 वाली? बिल्कुल होगी। Na plus NH2 minus क्या देगा ये? अमोनिया देगा, प्लस सॉल्ट तो वही बनना है, है ना, तो अमोनिया से ज्यादा अच्छा एसिड है, बिल्कुल होगी। लेकिन ये वाली रिएक्शन नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि H2CO3 strong acid होता है फिनॉल से, है ना, H2CO3 strong acid होता है फिनॉल से, इसलिए रिएक्शन नहीं होगी। अगर मैं एस्टेरिफिकेशन की बातें कर लूं आपसे तो सेम वैसे अल्कोहल जैसा मामला चलता है, RCOH plus HOPH, मैंने बस यहां क्या कर दिया, फिनॉल कर दिया, पानी निकलेगा एसिडिक मीडियम में तो RCOOPH बन जाएगा, ठीक है। मैं यहां पर एनहाइड्राइड ले सकता हूं, सेम यही रिएक्शन खेल लेंगे हम, बस ये आप यहां से RCOH निकाल दो तो ये सेम वही बन जाएगा RCOPH। मैं यहां एसिड क्लोराइड ले सकता हूं, पायरिडीन ले लेना ताकि HCl निकले तो न्यूट्रलाइज हो जाए, है ना। तो ये एस्टेरिफिकेशन सेम वैसे ही है, है ना, सेम वैसे ही है जैसा आपका अल्कोहल का हुआ करता था। ईएसआर की बातें कर लें हम फिनॉल में, तो फिनॉल में अगर मैं ईएसआर की बातें करूंगा तो कोई इलेक्ट्रोफाइल आएगा तो वो कहां लगाएगा, ऑर्थो और पैरा पे लगाएगा। अब ये देख लेते हैं कौन कौन सी रिएक्शन हो सकती है, क्यों? क्योंकि ये तो प्लस एम वाला ग्रुप है, प्लस एम यानी कि ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, सही बात है, प्लस एम यानी कि ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग। अब अपन देख लेते हैं जरा क्या क्या रिएक्शंस यहां पे हो सकती है, आइए जरा ध्यान से देखिएगा। नाइट्रेशन की बात करूंगा तो अगर मैं यहां पर डाइल्यूट HNO3 लिया, ठीक है, अगर मैं यहां पे डाइल्यूट HNO3 लूंगा तो ऑर्थो बनेगा, पैरा बनेगा, स्टीम वोलेटाइल होता है ऑर्थो वाला, स्टीम डिस्टिलेशन से तुम सेपरेट कर सकते हो, एक ऑर्थो बनेगा और एक पैरा बनेगा। अगर मैंने यहां पर कंसंट्रेटेड ले लिया तो पिक्रिक एसिड बनेगा लेकिन पुअर यील्ड में बनेगा।
पिक्रिक एसिड बनेगा लेकिन पुअर यील्ड में, सॉरी स्क्वायर। <laughs> तो यहाँ OH आएगा, NO2 आएगा, NO2, NO2, लेकिन इसकी यील्ड पुअर होगी। अगर आपको यील्ड सुधारनी है, और आजकल मेथड जो यूज कर रहे हैं तो नाउ अडेज जो मेथड यूज करते हैं वो ये वाला करते हैं कि इसकी रिएक्शन पहले करा लो आप H two S two O seven के साथ, सल्फोनेशन करा लो मतलब, और फिर पिक्रिक एसिड के साथ ट्रीट कराओ तो यील्ड अच्छी आती है। तो जो पिक्रिक एसिड बनेगा उसकी यील्ड अच्छी आएगी। ठीक है, ये कहानी है, क्लियर है। तो ये नाइट्रेशन वाली रिएक्शन है। हेलोजिनेशन वाली रिएक्शन की अगर मैं बात करूँ तो फिनॉल में B R two C S two और ब्रोमीन वाटर दो टाइप की हो सकती है। ब्रोमीन वाटर में रिएक्शन जो है पोलर सॉल्वेंट में एक्सेस में हो जाती है, क्यों? क्योंकि फिनॉल कन्वर्ट हो जाता है फेनॉक्साइड में, जो कि बहुत अच्छा एक्टिवेटर हो जाता है। तो यहाँ बनता है B R B R B R, और ये व्हाइट पीपीटी होता है, टेस्ट ऑफ फिनॉल भी होता है ब्रोमीन वाटर। और यहाँ B R two C S two जो है वो एक ऑर्थो पे लगाएगा और एक पैरा पे लगाएगा, ठीक है, एक ऑर्थो और एक पैरा, और पैरा मेजर हो जाए क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग जैसी चीजें तो होंगी नहीं, क्योंकि बी आर है, है ना, बी आर है तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग जैसी चीजें नहीं होंगी, ठीक है। तो ये हेलोजिनेशन वाली बात हो गई। कोलवेज रिएक्शन की अगर मैं बात करूँ, कोलवेज रिएक्शन कह रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ क्या होता है, फिनॉल की रिएक्शन होती है ये कोलवेज रिएक्शन में, फिनॉल की रिएक्शन होती है CO2 in presence of NaOH, और लास्ट में हम इसको एसिडिफाई कर लेते हैं। तो होता क्या है यहाँ पर, ऑर्थोसैलिसिलिक एसिड बनता है। ऑर्थो पोजीशन पर ये जो CO2 है ना, ये वाला कार्बन यहाँ अटैक करता है ना, तो ये COH बनाता है, ऑर्थोसैलिसिलिक एसिड। सोडियम होता है तो ऑर्थो बनता है, पोटेशियम में पैरा बनता है, लेकिन उसको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। सोडियम ऑर्थोसैलिसिलिक एसिड बना लेता है यहाँ पर, ठीक है। और अगर मैं इससे, अगर मैं इसकी reaction C S three C O, C O C S three के साथ करवाना चाहूँ एसिडिक मीडियम में, ठीक है, तो ये बना लेगा ऑर्थो एसिटिल सैलिसिलिक एसिड, जिसको हम क्या बोलते हैं, एस्प्रिन। तो ये एस्प्रिन की मेथड ऑफ प्रिपरेशन भी है, ठीक है, क्योंकि ये एस्टेरिफिकेशन हो जाएगा ना, ये प्लस ये माइनस, ये प्लस ये माइनस, एस्टेरिफिकेशन कर सकता है ये, ठीक है, ठीक है। ये कहानी, ये कोलवेज हो गई। रायमर रिएक्शन की बात करूँ, रायमर रिएक्शन में क्या होता है, बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। फिनॉल की रिएक्शन होती है C H C L three K O H के साथ, ठीक है, तो ऑर्थोसैलिसिलैल्डिहाइड और पैरा बनता है ortho major due to hydrogen bonding, ठीक है, ये मेजर है और ये माइनर है, यहां ध्यान रखने वाली बात यह है कि राइमर टीमन रिएक्शन में जब रिएक्शन तुम स्टार्ट करते हो, देखो ये दोनों आपस में मिलकर तुमको दे देते हैं CCl2 डाइक्लोरोकार्बिन, ठीक है, और ये एसिड बेस रिएक्शन करके यहां से स्टार्ट होती है रिएक्शन, एक्चुअल जो मैकेनिज्म है, ठीक। लोन पेयर बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर में कन्वर्ट होकर यहां अटैक करता है। तो ये तुमको कुछ ऐसा दिखता है रे, सी नेगेटिव सी एल टू, ठीक है, यहां डबल बॉन्ड हो, इस तरीके से दिखता है। और ये बना लेता है ऐसा, ये यहां अटैक करेगा, सी सी एल टू नेगेटिव बनेगा, ये double bond C H C L two, ठीक है, ये ऐसा बना लो, O negative N A plus, ये एच इसके पास चला जाएगा, ठीक है, ये एच इसके बाद यहां नेगेटिव बनेगा, रेजोनेंस करके O negative N A plus C H C L two बना लेगा और बाद में उसको प्रोटोनेट करवा देना, ठीक है। तो फाइनली ये ऑर्थोसैलिसिलेट का बन गया। ऐसी सेम मैकेनिज्म पैरा पर अटैक करा दो, ये ऑर्थो अटैक कराया वैसे पैरा अटैक हो सकता है, ठीक है। आप इसको ऐसे दिखा सकते हो, H प्लस लिया, ये यहां शिफ्ट हुआ, यहां गया, ऐसा। डाइक्लोरोकार्बिन यहां जो होता है ना डीसीसी, ये इलेक्ट्रोफाइल या अटैकिंग रिएजेंट कहलाता है। जिंक डस्ट वाली रिएक्शन तो हो चुकी है अपनी, है ना। फिनॉल की रिएक्शन जेड एन डस्ट के साथ क्या होगा, जिंक रखेंगे, जेड एन ओ खींच लेंगे, है ना, जेड एन ओ खींच लेंगे तो क्या बन जाएगा, पीएचएच। अगला देखो, oxidation N A two C R two seven H two S O four के साथ रिएक्शन होती है फिनॉल की, पैराबेंजोक्विनोन यहां पर बनता है, ठीक है, पैराबेंजोक्विनोन इसका नाम है। टॉटोमेरिज्म एग्जिबिट नहीं करता, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए ईथर की बातें कर लेते हैं अपन। डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल 413 पर, ठीक है, 413 पर डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। देखो इथेनॉल अगर मैंने लिया और मैंने कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर ले लिया तो 413 केल्विन पर इसके दो मोल लिख लेंगे, एक ऐसे और दूसरा ऐसे, पानी रिमूव कर देंगे यहां से, तो ये बना लेगा ऐसा, ठीक है। 413 पर ऐसा होता है, अगर 443 है तो अल्कीन बन जाएगी, ठीक है, 443 है तो अल्कीन बन जाएगी।
विलियमसन ईथर सिंथेसिस की बात करना, ये नॉर्मल SN2 reaction ही कहलाती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, R dash O negative N A positive, ये एज अ न्यूक्लियोफाइल काम करेगा, और R X alkyl halide 1 degree होगा तो बहुत अच्छी बात है, तो ये यहाँ अटैक करके इसको निकाल देगा। तो ये कोई नई रिएक्शन नहीं है, ये SN2 reaction ही होती है, और डब्ल्यू ई एस वाली रिएक्शंस SN2 वाली ही होती हैं, यानी कि हर वो मॉलिक्यूल जो SN2 देता है डब्ल्यू एस देगा, हर वो मॉलिक्यूल जो SN2 नहीं देता वो डब्ल्यू एस भी नहीं देगा, SN2 ही है एक तरीके से, ठीक है। विलियमसन ईथर सिंथेसिस ही है। केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करूं तो एच एक्स वाली रिएक्शन है एक, है ना। इसमें ध्यान से देखें, अगर मेरे पास, ध्यान सुनना है, अगर मेरे पास एच एक्स में एच प्लस और एक्स माइनस होता है, जानते हो आप, सबसे पहले एच प्लस आएगा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, प्रोटोनेट। अब तुम्हें यहां सोचना है, क्या सोचना है, मान लो मैंने इसको तोड़ दिया, अगर ये लीविंग ग्रुप बनेगा तो आर पर प्लस बन रहा है, अगर तुम्हारा आर प्लस 3 डिग्री बन रहा है या रेजोनेंस स्टेबलाइज 1 डिग्री या 2 डिग्री बन रहा है, है ना, रेजो 1 डिग्री रेजो 2 डिग्री बन रहा है या 3 डिग्री बन रहा है, तो तुम्हारा पाथ होगा S N one, otherwise S N two, otherwise S N two path से जाओगे, ठीक है। आप ये तोड़ लो, ये दोनों ही देखना है, आर भी देखना है और आर डैश प्लस, ये मन में सोचना है कि ऐसा करना है क्या, और अगर करना है तो कर दो, उसके बाद आप जोड़ देंगे, उसके बाद आप यहां पर प्रोडक्ट बना देंगे। जैसे एक सवाल मैं बता रहा हूं, मान लो ऐसा लिखा है, अब आप क्या करोगे, एच एक्स वाली रिएक्शन में एच प्लस लाओगे, इसको प्रोटोनेट कराओगे, ऐसा बनेगा। देखो अब तुम सोचोगे क्या यहां 3 डिग्री बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है, बनाओगे तो बन रहा है तो बनाएंगे, और मीथेनॉल बन जाएगा, और यहां पर आई माइनस जोड़ देंगे तो ऐसा दिखने वाला है ना, मतलब हेलोजन एच एक्स है तो एक्स जोड़ देंगे, एक्स नेगेटिव, ऐसा दिखेगा। चेक कर लो जरा, क्लियर है एकदम, ठीक है। इस तरीके से अगर बन रहा है तो बनाएंगे 3 डिग्री, रेजोनेंस स्टेबलाइज 1 डिग्री या 2 डिग्री। कभी ऐसा होता है कि भारी मात्रा में रिएक्शन कराए थे तब तो टेंशन ही लेनी, बस ये चेक कर लेना कि बॉन्ड टूट सकता हो बस। जैसे मान लो ये है, अब एक्सेस में एच एक्स दे रखा है, तो बस ये चेक कर लो कि रिएक्शन हो रही है। जैसे इसका लोन पेयर तो रेजोनेंस में है, तो ये नहीं टूटेगा तो ये टूटेगा, यहां एच दे देना, यहां एक्स दे देना, बस ये चेक करना है तुमको कि बॉन्ड टूटना चाहिए, है ना। मान लो ऐसा लिखा C S three O C S two C S three और भारी मात्रा में ही रिएक्शन करा रहे हो तो दोनों टूट सकते हैं क्योंकि रेजोनेंस में तो है नहीं है, तो X H H X C S three X बन जाएगा प्लस इथाइल हैलाइड बन जाएगा, ठीक है, ठीक है, ये कहानी।
इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की बात करें, halogen nitration, Friedel Craft reactions, है ना, हेलोजन नाइट्रेशन और फ्रीडल क्राफ्ट, ये देख लेते हैं। अगर मैं इसकी रिएक्शन हेलोजिनेशन करा दूं, जैसे B R two acetic acid वगैरह करा दूं, है ना, मतलब एक्स प्लस ले लो, एनओ टू प्लस ले लो और आर प्लस ले लो और आर सी ओ प्लस ले लो, तो इसमें कोई नई बात नहीं है, ऑलवेज पैरामेजर, क्योंकि कार्बन से जुड़ा है ना, ऑलवेज पैरामेजर, ठीक। जैसे यहां क्या बनाओगे आप, O C S three X plus O C S three X, यहां क्या बनाओगे आप, O C S three C O R, always paramajor है ना। ये देखिएगा यहां आर जोड़ देंगे और यहां एनओ टू जोड़ देंगे नाइट्रेशन में, ऑलवेज पैरामेजर, ठीक है। ये कहानी समझे बात को कुछ, ठीक है। चलिए एल्कोहल के टेस्ट देख लेते हैं। लुकास टेस्ट क्या होता है, ये यूज करते हैं वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री को डिस्टिंग्विश करने के लिए। एल्कोहल की रिएक्शन होती है कंसंट्रेटेड एचसीएल, इसको लुकास रिएजेंट बोलते हैं, एनहाइड्रस ZnCl2, तो ये बनाता है आरसीएल। यहां पर वन डिग्री अगर होगा तो लॉन्ग टाइम या नो टर्बिडिटी आती है, टू डिग्री होता है तो मिनट्स में टर्बिडिटी आती है, आरसीएल की टर्बिडिटी है ना। थ्री डिग्री होता है तो सेकंड्स में आती है, ठीक है। या कभी वन डिग्री टू डिग्री अच्छे खासे स्टेबल कार्बोकैटायन हो तो भी इमीडिएट टर्बिडिटी देते हैं, है ना। ये कहानी है। तो ये लुकास टेस्ट होता है one degree two degree three degree को डिस्टिंग्विश करने के लिए। विक्टर मेयर टेस्ट क्या कहलाता है, वन डिग्री अल्कोहल की रिएक्शन हम करवाते हैं। ये one degree two degree three degree alcohol या नाइट्रो कंपाउंड के लिए यूज करते हैं, अल्कोहल हो या नाइट्रो कंपाउंड हो, इसके लिए यूज करते हैं। तो इसकी रिएक्शन होती है रेड फास्फोरस आई टू के साथ, सेट ऑफ रिएजेंट होते हैं इसमें ना ये। तो ये बनाता है OH हटाकर आई लगाएंगे। अब हम कराएंगे AgNO2 के साथ रिएक्शन, तो क्या करेगा ये, नाइट्रो कंपाउंड बनाएगा R C O two N O two, इसलिए बोला है कि नाइट्रो कंपाउंड के लिए यूज करते हैं। अब इसकी रिएक्शन एच एन ओ टू से कराएँगे, तो मैं इसको लिख रहा हूँ एच ओ एन ओ और यहाँ से जल छोड़ देगा ये, ठीक है, तो ये बना लेगा R C double N O H और ये बना लेगा एन ओ टू। जैसे इसको एक्वस अल्कली में डालोगे तो ये बना लेगा ये, देखो एक्टिव एच है ना, ये नाइट्रोजन के बाद ऑक्सीजन जो जुड़ा है, यहाँ का जो एच है वो एक्टिव है, ठीक है। तो ये होता है नाइट्रोलिक एसिड, ठीक है, इसका नाम है नाइट्रोलिक एसिड, नाइट्रोलिक एसिड। और इसका जो सॉल्ट होता है वो रेड कलर का होता है। अगर मैं यहाँ पर टू डिग्री अल्कोहल ले लेता, सेम रिएजेंट ये बनाता R C H I R, same reagent ये बनाता R C H N O two R, same reagent. अब मैं लिखता इसको एच ओ एन ओ, ठीक है, पानी निकाल देता, ये बनाता आर सी एन ओ टू। इसको बोलते हैं स्यूडोनाइट्रोल, स्यूडोनाइट्रोल, ठीक है, ब्लू कलर का होता है ये। और थ्री डिग्री वाली रिएक्शन कहीं ना कहीं रुक जाती है ना, थ्री डिग्री वाली रिएक्शन रुक जाती, रुक जाती। देखो अगर मेरे पास ये है ऐसा, देखो जरा आई, और ये बना लेता एनओ टू, अब इसका एच नहीं बचा ना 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 ना, और ये कलरलेस है, नो रिएक्शन, कलरलेस। तो क्या आ जाएगा भाई साहब, R B C one two three, red blue colourless. ये इसका ऑब्जर्वेशन विक्टर मेयर का, रेड ब्लू कलरलेस, ये इसका ऑब्जर्वेशन, रेड ब्लू कलरलेस, ये इसका ऑब्जर्वेशन, one degree red, two degree blue, three degree colourless, ठीक है। फिनॉल के टेस्ट देख लीजिए जरा, F E C L three test होता है फिनॉल का भाई साहब, क्या होता है, P H O H F E C L three के साथ ये छह मोल यूज होते हैं, वॉयलेट कलर बनाता है बेटे ऐसा। देखो जरा, अरे देखो तो, अरे तुम देख लो। और फिनॉल ब्रोमीन वाटर के साथ क्या बनाता है, फिनॉल ब्रोमीन वाटर के साथ क्या बनाता है, ये बनाता है भैया व्हाइट पीपीटी, सफेद कलर का पीपीटी बनतो है, जहां मैं व्हाइट पीपीटी बनतो है, व्हाइट पीपीटी, ठीक है।
फिनोप्थिलीन बनाना जानते हो आप? थैलिक एनहाइड्राइड की रिएक्शन फिनॉल के साथ करवा दो, थैलिक एनहाइड्राइड की रिएक्शन फिनॉल के साथ करा दो, पैरा से खींच लेना इसको, पैरा से OH नहीं पैरा से H है ना, ऐसा, ठीक है। तो यहाँ से पानी निकाल देना, तो कुछ ऐसो दिखेगा चाचा तुमको, देखो ऐसो, ठीक है, फिनोफ्थलीन, ठीक है, ठीक है, ये कहानी है। आइए कुछ सवाल आपके सामने प्रस्तुत करते हैं हम। चलिए सवाल कर लीजिए जरा, सवाल कर लीजिए जरा, सवाल क्या कह रहे हैं बोलो। कंसिडर द फॉलोइंग रिएक्शन, बताओ जरा, एच आई हीट क्या होने वाला है, प्रोडक्ट ए और बी बताना है। क्या होगा देखो, पहले आप प्रोटोनेट कर लोगे और फिर सोचोगे क्या ऐसा करना है हमें। देखो तुमने प्रोटोनेट कर लिया, आप सोचो जरा, अगर मैं इसको निकाल दूं तो यहां प्लस आएगा और ये रेजोनेंस स्टेबलाइजर बनाओ ना भाई, फिनॉल प्लस यहां आयोडीन आ जाएगा। देखो तो सी एच टू के साथ आई आ जाएगा और फिनॉल आ जाएगा, ढोलकपुरा, ढोलकपुरा आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखें, which among the following will be most readily dehydrated under acidic condition? Carbocation बना लो और अल्कीन बना के चेक कर लो। देखो NO2 तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है, जबरदस्त वाला, ठीक है। NO2 electron withdrawing है, कार्बोकेटाइन बनाओगे तो इसका यहां बनेगा, इसका यहां बनेगा, इसका यहां बनेगा, ठीक है। यहां बनाओगे तो बहुत पास लगा NO2। और इसके लिए खास बात पता है क्या है, इसका अल्कीन मान लो यहां बना दिया तो इसका अल्कीन यहां बना दो तो कॉन्जुगेटेड बन जाएगा, कॉन्जुगेटेड अल्कीन बन जाएगा, सी आ जाएगा, कॉन्जुगेटेड बन जाएगा, कॉन्जुगेटेड अल्कीन, ठीक है ना। अगला सवाल क्या कह रहे हैं इसमें, कह रहे हैं भैया in Lucas test primary, secondary and tertiary alcohol are distinguished on the basis of their reactivity with concentrated HCl ZnCl2 known as Lucas reagent. बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। Primary alcohol are most reactive. आए हाय कितना गंदा लिखा है भाई। स्टेटमेंट वन करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, वन करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, है ना, वन करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है। चलिए भाई स्लाइड नंबर 500 क्या कह रही है, 500 नंबर की स्लाइड क्या कह रही है? The acidic strength of monosubstituted nitrophenol is higher than acidic strength of monosubstituted nitrophenol is higher than phenol because of electron withdrawing nitro group. बिल्कुल सही बात है। Ortho nitro, meta nitro and para nitro will have same acid. पागल हो गया पॉम पॉम, पागल हो गया क्या पॉम पॉम? तो वन करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, वन करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट, ठीक है। चलिए अगला सवाल क्या कह रहा है? एसीटोन की रिएक्शन करा रहे हैं C two H five M G B R से ड्राई ईथर में और फिर H two H plus. आइए एसीटोन क्या खेलता है? C two H five M G B R delta negative nucleophilic addition reaction करवाई थी, तो इस ग्रिग्नार्ड का यहां अटैक हो जाएगा, अल्कोहल बन जाएगा, है ना। तो ये बना लेगा ऐसा ऐसा, तो एक दो तीन चार, two methyl butane two ol, two methyl butane two ol, सही है, टू मिथाइल ब्यूटेन टू ओल बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, NaBH4 किसे किसे रिड्यूस करता है? एस्टर को नहीं करता, इसको करता है। और कैसे करता है? पाई बॉन्ड तोड़ देना एच और एच से, ठीक है, पाई बॉन्ड एच और एच से टूट जाएगा, एस्टर रिड्यूस नहीं होएगा, नहीं होएगा, चेन्नई आंसर आएगा, ठीक है। अगला, which of the following substituted phenol is strongest acid कौन सा है इनमें से? भाई साहब NO2 लगा हुआ है, जबरदस्त माइनस आई माइनस एम होता है बाकियों से तो, है ना। नेक्स्ट, एसीटोन की रिएक्शन मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ क्या बनेगा? एसीटोन एक कीटोन है, कीटोन की reaction methyl magnesium bromide followed by H plus, delta negative यहां अटैक करेगा, थ्री डिग्री बन जाएगा ना कीटोन, और ये H plus ले लेगा, ये बना लेगा टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल, है ना, tertiary butyl alcohol. Anisole on cleavage with H I, anisole क्या था आपका? P H O C H three, वाह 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 क्या बात है, ये तोड़ दो, ये एच और ये आई से, ये तो टूटेगा नहीं क्योंकि रेजोनेंस में, तो फिनॉल बनेगा और मिथाइल आयोडाइड बनेगा, फिनॉल और मिथाइल आयोडाइड, डी आ जाएगा आंसर। अगला, वन ब्यूटीन की रिएक्शन आपको करानी है एंटी मार्कोवनिकॉव एचबीओ वाली रिएक्शन है, तो वन डिग्री अल्कोहल बन जाएगा एंटी मार्कोवनिकॉव में, सही है। अगला next, the compound that is most difficult to protonate, जिसका लोन पेयर अवेलेबल हो वो आसानी से प्रोटोनेट होगा, इसका अवेलेबल है, इसका अवेलेबल है, इसका अवेलेबल है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में है तो ये आसानी से प्रोटोनेट नहीं होगा, ठीक है, difficult to protonate.
अगलो सवाल, the structure of intermediate A in the following reaction, बताओ जरा स्ट्रक्चर बताना है भाई साहब। है क्यूमिन हाइड्रोपेरोक्साइड वाली तो है ये, देखो सी एच बॉन्ड के बीच में O2 आ जाता है, क्यूमिन हाइड्रोपेरोक्साइड सही है, सी एच बॉन्ड के बीच में O2 आ जाता है। अगला next, compound A C eight H ten O is found to react with N A O I. अच्छा ये वाली रिएक्शन अभी आपके सामने आएगी, इसको हम बोलते हैं हैलोफॉर्म रिएक्शन। ये अगले वाले का आ गया है, अभी मैं आपको बता देता हूं। हैलोफॉर्म रिएक्शन ये 2 डिग्री अल्कोहल ये वाला दे देगा, C H three C H O H वाला दे देगा, हैलोफॉर्म ये, ये और ये नहीं देता, वैसे अगर आपको याद हो तो हैलोफॉर्म रिएक्शन ये दे देगा, है ना। अगले चैप्टर का सवाल आ गया इसमें। चलिए अगला सवाल, चलिए बताइए जरा, ये क्या है? फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन, ये हटेगा, ये माइनस ए प्लस, यहां से हाइड्राइड शिफ्ट करा लोगे तो ये बन जाएगा आइसोप्रोपाइल कैटायन, और पी बन जाएगा आपका क्यूमीन, ठीक है, क्यूमीन बन जाएगा, और क्यू और आर आ जाएगा फिनॉल और एसीटोन, चेन्नई आ जाएगा, है ना, क्यूमीन, फिनॉल और acetone. Next, the compound A on treatment with Na gives B, अच्छा, and with PCl5 gives C, और बी और सी आपस में रिएक्ट करके डाइथाइल ईथर दे रहे हैं। अच्छा, Na के साथ यानी कि एसिडिक एच होना चाहिए, ठीक है, और फिर PCl5 के साथ अल्काइल हैलाइड दे देगा। Na के साथ बी दे रहा है ना, बी यानी कि सॉल्ट देगा। हाँ ये आ गया ना, देखो एसिड है ए, Na के साथ बी दे रहा है और विद PCl5 ये दे रहा है, सही तो है, OH हटा के सील लगाने का, सी आएगा। चलिए अगला सवाल करेंगे, क्या कह रहे हैं, in the reaction the electrophile involve is CCl2 dichlorocarbene बनता है क्लोरोफॉर्म और NaOH के साथ, डाइक्लोरोकार्बीन बनता है भैया। Phenyl methyl ether react with, अरे ये तो वही वाली रिएक्शन हो गई, एनिसोल वाली। एनिसोल क्या बनाएगा, फिनॉल बनाएगा और मिथाइल आयोडाइड बनाएगा। अगला, which one is the most acidic, तीन तीन NO2 लगे हुए हैं भाई साहब, झमाझम तीन तीन NO2 लगे, जबरदस्त। पिक्रिक एसिड तो जबरदस्त होता है भाई, पिक्रिक एसिड से खतरनाक क्या हो सकता है। अगला देखो जरा, NaNH2 के साथ रिएक्शन करा रहा हूं, बेंजाइन वाली रिएक्शन है ये, है ना। मुझे एक बात बताओ भाई, NH2 तो आएगा ना, यहां NH2 थोड़ी लगाया है, हटा दो, और NH2 यहां पर ये सॉल्व किया हमने सवाल, Br की जगह NH2 आया है, तो ये वाला उल्टा लगा दिया इन्होंने, ये वाला आएगा, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, है ना, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन प्रोडक्ट है ये।
कर चुके हैं सवाल। <clears throat> ये वाली रिएक्शन बता दो, एनएच के साथ रिएक्शन, देन ये वाली रिएक्शन विलियमसन ईथर सिंथेसिस कहते हैं इसको, डब्ल्यू ई एस नाम है इसका। Next question, which of the following is not the product of dehydration of this. अब ध्यान से सुनिएगा, मैंने अगर इसको प्रोटोनेट के डिहाइड्रेशन करा रहा हूं, ठीक है, पानी निकला, देखना कार्बोकैटायन कहां, देखना भाई कार्बोकैटायन कहां बन रहा है, इधर बन रहा है, ठीक है। अब हाइड्राइड देखो, पहली बात तो यहां पॉजिटिव तो यहां डबल आ जाएगा, एक ये हो सकता है, ठीक, इधर डबल आएगा, ये हो सकता है, ठीक, यहां डबल आएगा क्या, यहां डबल लगा दूं तो ये हो सकता है। मैं इस वाले प्लस के अल्फा देख रहा हूं, तीन दो पांच और एक छह, ठीक है। अगर मैं इसको यहां ले जाऊं, अगर मैं इसको यहां ले जाऊं प्लस को, तो दो दो चार और एक पांच, तो अंदर तो डबल बॉन्ड आएगा नहीं, बी आ जाएगा भाई, ये हाइड्राइड शिफ्ट करेगा ही नहीं, यहीं से ही बन जाएंगे अल्कीन, हाइड्राइड शिफ्ट तो करेगा ही नहीं भाई। अगला सवाल, reaction of phenol with chloroform in presence of dilute NaOH finally introduce क्या करता है, सीएचओ करता है। रायमर टीमन रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, रायमर टीमन रिएक्शन, ठीक है। अगला देखो, ये कौन सी रिएक्शन है, विलियमसन एस्टरिफिकेशन थोड़ी है ये, विलियमसन सिंथेसिस बोल दो या ईथर सिंथेसिस बोल दो, एस्टर का बन रहा है इसमें। अगला, एचबीआर पेरोक्साइड क्या करेगा, चार कार्बन है इसमें, तो टर्मिनल पे बीआर लगा देगा एंटी मार्कोवनिकोव, और ये एनायन यहां पर अटैक करके बीआर हटा देगा, तो चार कार्बन इधर और ऑक्सीजन फिर उधर दो कार्बन, तो चार कार्बन, तीन और एक चार, और उधर दो कार्बन, डी आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला बताएं, which of the following is not soluble in NaHCO3, कौन सा सॉल्युबल नहीं, ऑर्थोनाइट्रोफेनॉल नहीं होता, बाकी सारे ज्यादा एसिड है H2CO3 से। अगला सवाल, among the following ether which one will produce methyl alcohol. Methyl alcohol कौन बनाएगा, दूसरी तरफ अगर आयोडाइड बन जाए तो मिथाइल का अल्कोहल बन जाएगा, तो मुझे ये दिख रहा है देखो, क्योंकि जब मैं इसको तोड़ूंगा तो थ्री डिग्री दिख रहा था मुझे, तो ये आयोडाइड बनाएगा तो अल्कोहल बनाएगा, सी आ जाएगा। <clears throat> अगला, which of the following alkene will give same product by any method out of hydration, hydroboration या ऑक्सीडेशन और ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। मतलब सिमेट्रिकल अल्कीन हो जाए तो काम बन जाएगा और रीअरेंजमेंट ना हो रहा हो, ठीक है। जैसे ये है, एचबीओ करा लो, चाहे ओएमडीएम करा लो, चाहे कुछ भी करा लो, बनेगा बी वाला, मतलब टू ब्यूटेनॉल बनेगा, ठीक है।
अगला, product formed when diethyl ether is reacted with HI। बहुत आसान है, कोई सा भी तोड़ लो बात बराबर है, ये एच और ये आई, इथाइल आयोडाइड और इथेनॉल, है ना। एक्सेस में थोड़ी बोला है, नहीं बोला। अगला ध्यान से देखें जरा, अल्कोहल PCl5 में क्या कर देगा, Cl बना देगा, और KCN क्या कर देगा, CN लगा देगा, और साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से एसिड बनता है, साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से एसिड, कुछ ना लिखा हो तो कंप्लीट मान के चलेंगे, पार्शियल से अमाइड बनता है लेकिन कंप्लीट से एसिड बनता है, तो C two H five C O O H आ जाएगा, है ना, यानी कि प्रोपेनोइक एसिड आ जाएगा, प्रोपेनोइक एसिड। अगला देखें, phenol react with bromine in CH2 at low temperature. Phenol से क्या बनता है, ब्रोमीन CH2 में पैरा ब्रोमो मेजर, ऑर्थो और पैरा बनेगा, लेकिन आपसे कुछ बोला गया है क्या, bromine in CH2 at low temperature to give metabromophenol, गलत बात है, ये भी गलत है, ऑर्थो पैरा और पैरा बोला। अब देखो इन दोनों में चूज करना तो मेजर चूज कर लेंगे हम, है ना, वैसे यहां लिखना चाहिए टू गिव मेजर लिख लो तो ज्यादा बेटर है, पैरा ब्रोमोफिनॉल बनेगा। अगला, in Lucas test 3 degree alcohol react immediately, सही बात है। An equimolar mixture of anhydrous ZnCl2 and HCl is called Lucas reagent, ये भी सही है, असर्शन सही है, रीजन सही है, है ना, और करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, बस बी लगा दूंगा आंसर में इसका, क्योंकि रिएक्ट होने का तो मेन कारण ये है ना, क्योंकि कार्बोकेटाइन स्टेबल बनता है, ठीक है।